दोस्तों, अगर हम चिंता मुक्त हों तो गहरी प्यारी नींद आने में कोई रुकावट नहीं होगी और चिंता मुक्त होने का, स्ट्रेस फ्री होने का योग से बेहतरीन और परमानेंट कोई भी सॉल्यूशन नहीं है। आज मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से कुछ ऐसे योगाभ्यास और श्वसन की ऐसी टेक्निक यानी ब्रीदिंग की ऐसी टेक्निक बताऊंगी जिसकी मदद से शारीरिक और मानसिक जो तनाव है, फिजिकल और मेंटल जो स्ट्रेस है, उसको कम किया जा सकता है और धीरे-धीरे अगर आप इस पे काम करते रहे ना तो स्ट्रेस को छूमंतर भी कर सकते हैं। इससे जो रिजल्ट है वो क्या होगा कि आपको गहरी नींद आना शुरू हो जाएगी। आपकी नींद भले ही कुछ वक्त के लिए आए, उसमें आप थकान महसूस नहीं करेंगे। बहुत से लोग ऐसे होते हैं रात भर सोएंगे लेकिन सुबह उठेंगे फिर भी उनको लगेगा कि यार हम रात भर सोए लेकिन नींद तो ऐसा लग ही नहीं रहा कि एक पल के लिए भी आई है। दिमाग में सोए हुए भी बहुत सी चीज़ें चलती रहती हैं, है ना। तो इन योगाभ्यासों की मदद से शारीरिक और मानसिक तनाव कम होगा, साथ ही आपको गहरी नींद आएगी। इसके अलावा दिन भर की जो थकान है उसको भी छूमंतर करना बहुत आसान हो जाएगा। आपको करना क्या है कि इन योगासनों का अभ्यास जो है रात में जब आप डिनर वगैरह कर लें, थोड़ा आप वॉक कर लें, फिर उसके बाद सोने से पहले कम से कम 10 से 15 मिनट का वक्त निकाल के इन आसनों का अभ्यास और इन ब्रीदिंग प्रैक्टिसेस का अभ्यास कर लें। और वीडियो के अंत में मैं आपको बताने वाली हूँ कुछ ज़रूरी ऐसे टिप्स, अगर आप उनको आज से ही फॉलो करना शुरू कर दें तो आपकी नींद की क्वालिटी में आप खुद ब खुद फ़र्क महसूस करेंगे। इसीलिए वीडियो को अंत तक देखिएगा। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस परिवार का अटूट हिस्सा बन जाएं। नमस्कार दोस्तों, मैं शहीदा आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel yoga with Shaheeda में। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? इन अभ्यासों को कौन-कौन कर सकता है? हर व्यक्ति इन अभ्यासों को कर सकता है, चाहे आपको हार्ट कंडीशन हो, चाहे आप हाई ब्लड प्रेशर के शिकार हो, चाहे आपको थकान बहुत जल्दी लग रही हो, रिसेंट कोई सर्जरी हुई हो जिससे आप रिकवर हो रहे हो। लेडीज़ पीरियड्स के दौरान भी इसका अभ्यास कर सकती हैं। और बहुत बार ऐसा होता है कि हमें बहुत भाग दौड़ वाले योगासन का अभ्यास करने में मज़ा नहीं आता या मन नहीं होता, तो इस तरीके के रिलैक्सिंग जो योगा प्रैक्टिसेस है उनको भी आप ज़रूर किया करें। एक बात और बताऊं, जब आपकी नींद जो है बहुत गहरी और प्यारी होती है ना, तो गुस्सा बहुत कंट्रोल हो जाता है, चिड़चिड़ापन बहुत कंट्रोल हो जाता है, आप जो भी काम करते हैं उसमें मन लगता है, आप और भी ज़्यादा प्रोडक्टिव हो जाते हैं, आपका फोकस, कंसंट्रेशन इम्प्रूव होता है, सोचने समझने की जो ताकत है वो इम्प्रूव हो जाती है।
मन जो है समय से पहले थक जाता है ना, मन को भी वो शक्ति मिलेगी, वो ताकत मिलेगी, ज़्यादा से ज़्यादा वो सोच सके, ज़्यादा से ज़्यादा आइडियाज़ आ सके। कुछ भी चीज़ सोचते हैं, समझते हैं, याद करने की कोशिश करते हैं, वो बहुत जल्दी से याद हो जाता है और उसको भूलते ही भी नहीं हैं, क्योंकि मेमोरी आपकी स्ट्रांग हो जाती है। कोई भी स्किल्स हैं, जैसे कि आप म्यूज़िक प्ले करना चाहते हैं या कुछ सीख रहे हैं, कुछ भी चीज़ें जो आपकी हॉबी हो, उन हॉबीज़ को आप बहुत अच्छी तरीके से इंजॉय करते हैं। आपके पर्सनल जो रिलेशनशिप है ना, उनमें भी बहुत ही ज़्यादा बेहतरी देखने के लिए मिलती है। साथ ही कोई भी हेल्थ कंडीशन है, उन उनसे उबरने में बहुत ज़्यादा मदद मिलता है। अब सवाल आता है कि इन अभ्यासों को कितनी देर करना है, तो इन अभ्यासों को करने का कोई भी ऐसा लिमिटेशन नहीं है। अगर आप सारे पॉस्चर्स नहीं कर सकते हैं तो किसी एक पॉस्चर को सेलेक्ट कर लीजिए और उसी पॉस्चर का अभ्यास करते करते आप आराम से उसी पॉस्चर में जितना ज़्यादा से ज़्यादा वक्त दे सकते हैं उस पॉस्चर में दीजिए। तो आज की वीडियो के अभ्यास के लिए जैसा कि मैंने बताया कि हर एक पॉस्चर में ज़्यादा से ज़्यादा देर तक आपको रुकना है, तो इसके लिए आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पे मैंने कुछ चीज़ें रखी हुई थी। ये एक गोल वाली तकिया है बॉस्टर, और इस तरीके की मैंने दो पिलोज़ और रख रखी है, ठीक है ना। तो अगर आपके पास इस तरीके की गोल तकिया नहीं है तो आप कम से कम तीन से चार पिलोज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अभी मैं पिलोज़ को साइड में रख देती हूँ और सबसे पहले मैं आपको जो पहला पॉस्चर है उसको करने का तरीका बताती हूँ। तो सबसे पहला आसन जो आप रात में डिनर करने के बाद करेंगे और सोने से पहले करेंगे वो है वज्रासन। वज्रासन वो लोग ना करें जिनके घुटनों में दर्द है, एंकल में दर्द है या किसी भी तरीके की पैरों में कोई सर्जरी या किसी भी तरीके का कोई दर्द हो। तो इसके लिए क्या करना है, अपने दोनों पैरों को पहले बॉडी के सामने ऐसे स्ट्रेच करके बैठ जाना है। बॉडी को एकदम शांत रहने दीजिए, रिलैक्स रहने दीजिए। अब अपने दोनों घुटनों को एक एक करके मोड़ेंगे ऐसे, इस तरीके से। राइट पैर को मोड़ लिया, फिर उसके बाद लेफ्ट पैर को ऐसे मोड़ लिया। हम्म फिर उसके बाद दोनों पैर के जो अंगूठे हैं उनको एक दूसरे के साथ जोड़ लेंगे और एड़ियों को बाहर रहने देंगे। हम्म और इसके बाद अपनी एड़ियों पर ऐसे बैठ जाएंगे। इससे आप देखिए जो पिंडलियां हैं उनमें कितना अच्छा दबाव आ रहा है, आपके घुटने पर बहुत अच्छा खिंचाव आ रहा है, आपकी थाइस जो है इनमें इनकी सारी नस नाड़ियाँ कैसी खिंची हुई हैं, पूरे पैरों पर ब्लड सर्कुलेशन या लोअर बॉडी पर जो ब्लड सर्कुलेशन है वो रुक गया है और ये इम्प्रूव करेगा आपके डाइजेस्टिव सिस्टम की तरफ ब्लड फ्लो को, जो कि मदद करेगा आपने जो कुछ भी दिन भर खाया पिया है उसको अच्छी तरीके से डाइजेस्ट करने में, यानी आपकी जठर अग्नि को मजबूत करेगा। अब बहुत से लोगों के लिए जो बिगनर होते हैं ना, उनके लिए ज़्यादा देर तक इस तरीके से बैठ पाना बड़ा मुश्किल है, बड़ा कठिन काम है, क्योंकि घुटने के आसपास की जो मांसपेशियां हैं वो भी टाइट होती हैं और एंकल्स के आसपास की जो मांसपेशियां हैं ये भी टाइट होती हैं। घबराने की ज़रूरत नहीं है। तो आपको करना क्या है कि आपने ऐसे तकिया ले ली, ठीक है, और इस तकिए को क्या करना है, कि आप अपनी हिप को उठाएं और ऐसे तकिए को रख दें यहाँ पे, ठीक है। अगर एक तकिया रखने में आप कंफर्टेबल महसूस करते हैं तो बस आराम से बैठ जाएं। और जैसे अगर एक तकिया में आपको दिक्कत आ रही है तो दो पिलो रख लें। इससे क्या हो रहा है ना कि आपके घुटनों में थोड़ा सा एक्सटेंशन आ रहा है और उस एक्सटेंशन की मदद से आपके थाइस पर और घुटनों के अराउंड जो बहुत पेन होता है वो नहीं होगा और आप इस तरीके से वज्रासन में बड़ी आसानी से काफ़ी देर तक बैठ सकते हैं। इसको कम से कम अगर आप तीन मिनट, पाँच मिनट, दस मिनट बैठते हैं तो बहुत ही गुड प्रैक्टिस है। इसके बाद अपनी पिलोज़ को हटा लें। तो एक तो या तो बिना पिलो के या पिलो के सहारे कर सकते हैं। अपने दोनों पैरों को खोल लें और दोनों हाथों को बॉडी के पीछे रखें और इस तरीके से पैरों को आराम से टैप करें। पैरों की जितनी भी टेंशन है उसको दूर भगा दें, ऐसे, इस तरीके से। अब जो हम दूसरा आसन का अभ्यास कर रहे हैं इसका नाम है अधोमुख वीर आसन। इसका अभ्यास भी वज्रासन वाले सारे बेनिफिट देगा लोअर बॉडी में, साथ ही अपर बॉडी में भी बहुत अच्छा स्ट्रेच आएगा। तो दोनों पैरों को फिर से ऐसे घुटने से मोड़ेंगे, ठीक है। जिनको घुटने में दर्द है वो थोड़ा रुकें, क्योंकि मैं वेरिएशन भी बताऊंगी कि घुटने के दर्द वाले या बिगनर्स कैसे कर सकते हैं। वज्रासन में बैठ गए ना, वही अंगूठों को एक दूसरे के साथ जोड़ा हुआ है, एड़ियों को बाहर करके रखा है इस तरीके से। अब क्या करें, दोनों घुटनों को तो एक दूसरे से दूर कर दें और जो आपकी काफ मसल्स है ना, ये वाली जगह, ये वाली जगह, इनको ऐसे बाहर की तरफ पुश करें, ऐसे हाथ की मदद से ऐसे बाहर की तरफ पुश करें दोनों को ऐसे। और फिर उसके बाद अपनी एड़ी पर बैठ गए हैं, अंगूठों को जोड़ के रखा है। घुटनों को आप जितना दूर कर सकते हैं, जितनी आपकी हिप्स की फ्लेक्सिबिलिटी है उनको, उसके हिसाब से घुटनों को ऐसे दूर कर दिया है, ठीक है। बहुत भी ज़्यादा ना करें, इतना कि आप आसानी से फॉरवर्ड बेंड हो सके। फिर उसके बाद दोनों हथेलियों को, अब देखिए ध्यान रखिएगा कि स्पाइनल कॉर्ड सीधी हो, ऐसे झुके हुए ढीले ढाले नहीं बैठना, ठीक है। योग का अभ्यास कर रहे हैं तो सीधे बैठे हर एक अभ्यास में, चेहरे को रिलैक्स रखें। अब सामने देखते हुए, नीचे देखते हुए नहीं, सामने देखते हुए, और दोनों हाथों को ऐसे मैट पर रखिए और ऐसे अपने हाथ को मूव करते हुए आगे की तरफ ऐसे ऐसे चेस्ट को ड्रॉप कर दें, ऐसे चेस्ट को ड्रॉप किया और अपने माथे को भी धीरे धीरे ऐसे ड्रॉप कर दिया इस तरीके से। और इस अभ्यास में जितनी देर भी आप वक्त लगा सकते हैं लगाएं, ब्रीद करें।
तो अब आप देख रहे हैं इसमें क्या है, हाथों को आपने आगे की तरफ खींचा हुआ है इस तरीके से, तो इससे कंधे भी अच्छी तरीके से खींच रहे हैं, रीढ़ की जो हड्डियां हैं, जो अलग-अलग वर्टिब्राज हैं, वो एक आगे की तरफ खींच रहे हैं, तो गर्दन और कंधों के अराउंड जो टेंशन है वो भी छूमंतर होगी। और एक चीज़ और, जिनकी बेली बढ़ जाती है ना, उनको इस तरीके से फॉरवर्ड बेंड होने में, ऐसे सामने जाने में बहुत दिक्कत होती है, या लोअर बहुत बैक बहुत स्टिफ होती है, उनको भी बड़ी दिक्कत होती है। तो आप अभ्यास करेंगे तकिए की मदद से। तो मैंने ये गोल वाली तकिया ले ली है, अगर आपके पास ये नहीं है तो आप 3 से 4 तकिए रखें जितने, जिससे कि आप आसानी से सामने झुक सकें। फिर उसके बाद अब देखिए इसको जितना हो सके बॉडी के करीब रखें, सामने देखते हुए देखिए पेट पर कितना अच्छा दबाव आ गया, छाती को भी आपने ऐसे बॉस्टर के ऊपर डाल दिया और दोनों हाथों को ऐसे आगे करके अपने चेहरे को किसी भी एक साइड, राइट साइड या लेफ्ट साइड या सेंटर पे रख के ऐसे ब्रीद करें, जैसे आप कंफर्टेबल, क्योंकि ये जो अभ्यास है सारा कंफर्टेबल होने के लिए है। तो ऐसे हेड को ड्रॉप कर दें और ब्रीद करते रहें कम से कम 5 मिनट 10 मिनट, जितनी देर भी आप आराम से ऐसे रहना चाहें ऐसे। तो ये मैंने दो तरीके से अभ्यास बता दिया। इस अभ्यास को जब आप करते हैं तो आपके हिप्स के अराउंड जो टेंशन है वो दूर भागती है और अपर बॉडी की भी जो टेंशन है वो भी दूर हो जाती है। अब एक चीज़ का ध्यान रखें कि जब आप इस पोस्चर का अभ्यास कर रहे हैं तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा देर तक इन पोस्चर्स में रहना है। सुप्त बद्ध कोण आसन लेट कर करेंगे इसको अभी, इसका अभ्यास बड़े आराम से। तो इसके लिए मैंने क्या किया है, सबसे पहले मैंने ये गोल वाली तकिया ली है, ठीक है। इसको क्या किया है कि अपनी बॉडी के ऐसे पीछे रख दिया है और फिर उसके बाद दोनों पैर के पंजों को ऐसे एक दूसरे के साथ ऐसे जोड़ लिया है, है ना। अब बहुत से लोगों का क्या होगा, स्टिफनेस बहुत ज़्यादा होगी ना, यहाँ पे कड़ापन बहुत ज़्यादा होगा या कि घुटने में दर्द होगा। तो आप क्या करेंगे कि अपनी जो बाकी की बची हुई दो तकिया है उसको ऐसे हाफ हाफ में मोड़ लिया, लेफ्ट घुटने के नीचे एक तकिया को रख दिया और राइट घुटने के नीचे दूसरी तकिया को रख दिया। आसान हो गया ना। देखिए आसन को आसान बनाना बड़ा आसान काम है। अब ये तो हो गया पैरों का एडजस्टमेंट। पैर के पंजों को देखिए एक दूसरे के साथ जोड़ा हुआ है। एड़ियों को आप जितना कंफर्टेबल होगे बॉडी के पास ला सकते हैं लाइए, वरना जहां तक आसानी से जुड़ जाए उसको जोड़ के रखिए। अब जो पीछे वाली तकिया उसको ऐसे रखेंगे और फिर उसके बाद आराम से अपनी गोल वाली तकिया के ऊपर ऐसे लेट गए। लेटने के बाद आपको क्या करना है ना, दोनों हाथों को ऐसे बॉडी के साइड में रख देना है, हथेलियों को छत की तरफ मोड़कर, और चेस्ट देखिए बहुत अच्छी तरीके से पूरी ओपन हो गई। कंधों को पूरा ढीला छोड़िए, ऐसा लगे कि कंधे जो हैं वो फ्लोर की तरफ जाना चाह रहे हैं।
नज़रें जो है छत की तरफ हैं, पूरी बॉडी को रिलैक्स कर दें, कंधों को ढीला छोड़ दें, कमर को ढीला छोड़ दें, दोनों पैरों को ढीला छोड़ दें और ब्रीद करें। बस आराम से ऐसे लेटे हुए अपनी ब्रीदिंग को ऑब्जर्व करें, आती हुई और जाती हुई सांसों को देखें। अब ये तो हो गया सुप्त बद्ध कोणासन का अभ्यास। जिन लोगों को ऐसे घुटना नहीं मोड़ना है और ऑल्टरनेट चाहते हैं तो आप अपने दोनों पैरों को इस तरीके से खोल लें। मत्स्यासन, सुप्त मत्स्यासन का अभ्यास। तो ये पिलोज मैं हटा देती हूँ और वापस से तकिए को वहीं पर रखिएगा। तकिए, बहुत से लोग गलती क्या करते हैं ना, ऐसे तकिए के ऊपर बैठ जाएंगे और फिर जब लेटेंगे तो गर्दन जो है ऐसे नीचे नीचे वो हो गई। ये गलत हो गया, ये अभ्यास इस तरीके से नहीं करना है, है ना। गलती क्या करते हैं कि ऐसे तकिया रखेंगे और पिलो के ऊपर ऐसे बैठ जाएंगे, ऐसे, और फिर उसके बाद ये ऐसे लेट गए। तो ये चीज़ नहीं करना है, गलती ये मत कीजिएगा। मैंने बहुत बार अपनी ऑनलाइन क्लासेस में देखा है स्टूडेंट्स इस तरीके से गलती करते हैं, इसीलिए थोड़ा एक्सपीरियंस से बता रही हूँ, तो ये मत कीजिएगा। तकिए को सिंपली पीठ के पीछे रख दीजिएगा, ऐसे ऐसे, ठीक है, ऐसे लेट गए और दोनों हाथों को ऐसे बॉडी के साइड में रख दिया और फिर उसके बाद सुप्त मत्स्यासन के लिए दोनों पैरों को इस तरीके से ऐसे सीधा कर दिया और पूरे कंधों को रिलैक्स किया। ब्रीदिंग करते रहे, ब्रीदिंग करते रहे, ब्रीदिंग करते रहे। पाँच मिनट दस मिनट आराम से ऐसे ही लेट जाएं। पांचवा जो अभ्यास कर रहे हैं उसमें आपको कुछ नहीं करना, बस आराम से लेट जाना है। तकिए की मदद से शवासन किस तरीके से करेंगे ज़रा देखिए। इस अभ्यास में मैं आपको एक ब्रीदिंग भी बता रही हूँ, तो आप इसको करते करते कब सो जाएंगे आपको पता नहीं चलेगा। ऐसे, क्योंकि सोने से पहले भी बहुत दिमाग आपका चलता रहता है, दिमाग में कुछ भी चीज़ें चलती रहती हैं, तो आपने घुटने के नीचे ऐसे पिलो रख ली, पतली है तो दो रख लीजिए, मोटी है तो एक में काम चल जाएगा। इस तरीके से दोनों हाथों को बॉडी के साइड में रखिए, पूरी बॉडी को एकदम शांत एकदम रिलैक्स रहने दीजिए और अपनी ब्रीदिंग को ऑब्जर्व करेंगे इस तरीके से। शवासन में लेट गए हैं आराम से, ध्यान को सांसों पे रखें, कुछ डीप ब्रीदिंग का अभ्यास कर रहे हैं। अपने राइट पाम को बेली पर ऐसे रख लें और एब्डोमिनल ब्रीदिंग करें। पूरे दिन क्या होता है, आप बड़ी छोटी-छोटी ब्रीदिंग करते हैं, शैलो ब्रीदिंग करते हैं ना, तो आपके चेस्ट को बहुत अच्छी तरीके से एक्सपैंड होने का मौका नहीं मिल पाता। जब आप पेट तक सांस लेते हैं तो ज़्यादा गहरी सांसें ले पाते हैं। तो सांस लेंगे गहरी लंबी, पेट को गुब्बारे की तरफ फुलाएंगे, जितना फुला सकते हैं टाइट करेंगे बाहर की तरफ। गहरी लंबी सांस ली, रोक लिया और छोड़ दिया। पिचका दे पेट को, पूरा पिचका दे, अंदर की तरफ खींच लें, खींच लें, खींच लें, ऐसे ही सांस लें, पेट फुलाइए, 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 रोकिए और फिर छोड़ दीजिए।
सांस लीजिए, वन टू थ्री फोर, रोकिए, वन टू थ्री फोर, छोड़िए, वन टू थ्री फोर। आप चाहें तो अपने हाथ को फ्लोर पर ड्रॉप कर सकते हैं। हाथ इसलिए रखवाया था ताकि आपको महसूस हो सके पेट कैसे मूव हो रहा है। अब ध्यान पेट पर रखिए, सांस लीजिए, रोकिए, छोड़ दीजिए। सांस लीजिए, रोकिए, छोड़ दीजिए। एक बार और सांस लीजिए, रोकिए और छोड़ दीजिए। इस तरीके से आप जितनी देर भी अभ्यास कर सकते हैं करते रहें। अब बारी आती है उन टिप्स की जो मैंने आपसे वादा किया था वीडियो के शुरुआत में बताने की। आठ से नौ बजे अपना डिनर बिल्कुल फिनिश कर लीजिए और सोने का जो टाइम है उसको दस से ग्यारह के बीच में ही रखें, ग्यारह के बाद ना करें, क्योंकि उससे क्या होता है कि नींद आने में फिर डिफ़िकल्टी होती है। तो खाने, खाना खाने के कम से कम डेढ़ से दो घंटे बाद ही सोने का अपना शेड्यूल ऐसा करें और जो अननेसेसरी के काम हैं उनको कोशिश करें कि ड्यूरिंग द डे इनको प्री पॉन कर लें। सोने को अपने प्रियोरिटी दे। बहुत से लोग सोने को बहुत फॉर ग्रांटेड लेते हैं कि चलो ठीक है सोना ही तो है, सो जाएंगे, लेकिन जो लोग ऐसा करते हैं वो ज़िंदगी भर मानसिक तनाव और उसको कॉन्स्टिपेशन की समस्या रहेगी, आपका पेट कभी भी साफ नहीं होगा, जिसकी वजह से आप चिड़चिड़ापन आराम से महसूस करेंगे। दूसरी सबसे ज़रूरी बात कि सोने के पहले पहले तक लोग टीवी देखते रहते हैं, लैपटॉप में बहुत ज़रूरी फाइल्स पे काम करते रहते हैं या मोबाइल में सोशल मीडिया स्क्रॉल करते रहते हैं। इससे क्या होता है पता है, सोशल मीडिया की जितनी भी चीज़ें, न्यूज़ की जितनी भी चीज़ें, या कि आपने कोई मूवी देखी, वो क्या होता है आपके माइंड में वो पूरी रात चीज़ें चलती रहती हैं, घूमती रहती है, घूमती रहती हैं। आप कितनी भी कोशिश कर लें बड़ी देर बाद नींद आएगी, और अगर नींद आ भी गई तो वो सारी चीज़ें दिमाग में घूमती रहेगी, जिससे कि आपको गहरी नींद आने में प्रॉब्लम होगी और दूसरे दिन आप उतने प्रोडक्टिव नहीं रहेंगे। तो आज से ही आप ये ठान लें कि सोने से एक से डेढ़ घंटे पहले डिवाइसेस का इस्तेमाल, टीवी का इस्तेमाल बिल्कुल बंद कर दें। और शांत। तीसरी सबसे ज़रूरी बात कि जिस कमरे में आप सोते हैं ना, उस कमरे में अगर बहुत तेज़ लाइटें लगी हैं, उन लाइटों को कम कर दें, क्योंकि सोने के लिए तो इतनी लाइटों की ज़रूरत नहीं है। या कि अपनी आदत ऐसी डालें कि सारी लाइट बुझा दें और उसके बाद सोने के लिए चले जाएं, इससे माइंड भी रिलैक्स होगा। साथ ही एक चीज़ और कर सकते हैं कि लाइट्स को कम करके ऐसी लाइट लगाएं जो बहुत सूदिंग हो।
चौथी सबसे महत्वपूर्ण बात, अगर आपके पास सोने का अलग कमरा है, जिस कमरे में आप सोते हैं, कोशिश करें उस कमरे को सिर्फ और सिर्फ सोने के लिए इस्तेमाल करें। बहुत से लोग क्या करते हैं, बेड में बैठ के खाना खाने लगेंगे, बेड में बैठ के दूसरी चीज़ें करने लगेंगे या उस कमरे में बहुत ही ज़्यादा एक्टिविटीज़ करते हैं। सोने वाले कमरे का इस तरीके से आप सेटअप करें कि वहाँ पर जैसे ही आप जाएँ तो आपको एक रिलैक्सेशन की अनुभूति हो या सोने का मन करे। अगर आप बिस्तर में खाना खाएंगे, कुछ भी चीज़ें गिर गई या जो कुछ भी, तो उससे उस कमरे का जो ऑरा है, सोने वाला ऑरा है ना, उसमें बहुत ही ज़्यादा व्यवधान आता है। तो एक बार आप इसको भी ज़रा चेंज करके देखिएगा। पांचवा सबसे ज़रूरी टिप ये है कि सोने से पहले अगर आप अपने पैरों को बहुत अच्छी तरीके से धो लेते हैं और अपने तलवों पर तेल की मालिश करते हैं, ये तेल चाहे आप सरसों का तेल ले लें, तिल का तेल ले लें, कोई भी तेल जिससे आपके घर में आराम से मालिश होती है, तो उससे अपने तलवों की हल्की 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 मसाज कर लिया करें। इससे दिन भर आप जो दौड़ते भागते हैं, काम करते हैं, पूरे दिन में पैर में थकान हो जाती है, तो पैरों में थकान भी दूर हो जाएगी और बच्चों जैसी नींद आने में आपको रुकावट महसूस नहीं होगी। तो दोस्तों, अगर आप मेरी निगरानी में रह के योग का अभ्यास करना चाहते हैं तो आप सभी का स्वागत है मेरी Online yoga classes में। इन Online yoga classes को जूम के माध्यम से कंडक्ट किया जाता है ताकि देश और दुनिया के किसी भी कोने में हो आप आसानी से मेरे साथ जुड़ सकें। इन Online yoga classes को बिगनर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं, जो ऑलरेडी योगा प्रैक्टिस कर सक करते हैं वो भी ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही अगर आपको कोई हेल्थ कंडीशन है वो भी ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि हर दिन अलग-अलग योगाभ्यास इस तरीके से कराए जाते हैं कि और उनको मॉडिफाई किया जाता है, वेरिएशन ऐड किया जाता है ताकि क्लास में उपस्थित सारे के सारे स्टूडेंट्स अच्छी तरीके से प्रैक्टिसेस कर लें। इसके लिए टीचर और स्टूडेंट्स के बीच में डिस्कशन होना बहुत ज़रूरी है, जो कि क्लास ज्वाइन करने से पहले हो जाता है। इन क्लासेस में क्या सिखाया जाएगा? अलग-अलग तरीके के योगासन, प्राणायाम, मेडिटेशन, क्लिनजिंग की टेक्निक, यौगिक क्रियाएं, डीप रिलैक्सेशन किस तरीके से करना है और बहुत सी आपके लाइफस्टाइल को चेंज करने के लिए ऐसे उपयोगी टिप्स दिए जाते हैं जो कि आप रोज़मर्रा में शामिल कर सकते हैं। लेकिन हाँ, अगर आप इन Online yoga classes को ज्वाइन नहीं कर पाते हैं तो मेरे पास आपके लिए एक सॉल्यूशन है कि आप मेरे द्वारा डेवलप किए हुए कुछ योगा के कोर्सेज हैं, उनको भी परचेज कर सकते हैं। इनकी खासियत यह है कि जो लोग बहुत ज़्यादा बिजी होते हैं, एक स्पेसिफिक टाइम में वक्त नहीं निकाल सकते, तो दिन में कभी भी किसी भी वक्त कहीं पर अपने घर के कंफर्ट में ही इन वीडियोस को प्ले करके आसानी से Step By Step अभ्यास कर सकते हैं। कंप्लीट बिगनर्स को ध्यान में रख के इन कोर्सेज को डेवलप किया गया है ताकि हर एक इंसान योग का अभ्यास आसानी से कर सके। जब आप इन क्लासेस को कंप्लीट कर लेते हैं तो कोर्स के कंप्लीशन का सर्टिफिकेट भी आपको मिलता है।
अगर आपको और जानकारी चाहिए ना तो मेरी जो यहाँ पे ये वेबसाइट मैं शेयर कर रही हूँ www.yogawithshaheeda.com, इस वेबसाइट पर विजिट कर लीजिएगा, आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। किसी कारण से वेबसाइट नहीं जा पाते, विजिट नहीं कर पाते, तो यहाँ पर मैं एक व्हाट्सएप नंबर शेयर कर रही हूँ। इस व्हाट्सएप नंबर पर आप एक व्हाट्सएप कर दें ताकि मेरे टीम के द्वारा आपको क्लास के बारे में सारी डिटेल आपके व्हाट्सएप पर मिल जाएगी। इन क्लासेस को ज्वाइन करके मेरे जो एग्जिस्टिंग स्टूडेंट्स हैं उनको बहुत से स्वास्थ्य लाभ मिले हैं, चाहे वो diabetes, thyroid, hypertension, high blood pressure, PCOD की समस्या, कंसीव ना कर पाना, प्रोस्टेट का प्रॉब्लम, नी प्रॉब्लम, नी में पेन की समस्या, बैक में पेन की समस्या, या एनर्जी बहुत ज़्यादा कम रहती है, स्ट्रेस बहुत ज़्यादा रहता है, नींद आने में बड़ी दिक्कत है, एंग्जाइटी, डिप्रेशन की समस्या है, इन परेशानियों से उनको उभरने में बहुत मदद मिली है। अब वो खुशी-खुशी अपनी लाइफ जो है एंजॉय कर रहे हैं और साथ ही योग का भी अभ्यास कर रहे हैं। तो मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ आप सभी को योग सिखाने के लिए। जल्दी से वेबसाइट विजिट कीजिए या व्हाट्सएप कीजिए। तो देखा आपने, मैंने Step By Step हर एक पॉस्चर को अच्छी तरीके से समझाया, ब्रीदिंग प्रैक्टिसेस को बहुत अच्छी तरीके से समझाया। अब आपको करना बस इतना है कि इन प्रैक्टिसेस को हर रोज़ अभ्यास करना है। निरंतर योग का अभ्यास करेंगे तभी उसके लाभ आपको मिलेंगे। अगर आप चाहते हैं आपके सजेस्ट किए हुए किसी टॉपिक पे मैं वीडियो बनाऊं तो जल्दी से मुझे नीचे कमेंट करके बताइए कि फ्यूचर में आप कौन-कौन से टॉपिक्स पर वीडियो देखना पसंद करेंगे। मेरी पूरी कोशिश रहेगी और मुझे बहुत खुशी होगी कि आपके बताए हुए टॉपिक्स पर मैं वीडियो बनाऊं। अगर मेरा प्रयास पसंद आ रहा है, एक बार और आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके जाइएगा और ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक कर दीजिएगा। और आपको लगता है कि आपका कोई दोस्त या रिश्तेदार ऐसा है जिसको नींद आने में बड़ी परेशानी होती है, तो इस वीडियो के लिंक को कॉपी करके अपने दोस्तों और रिश्तेदारों को भी खूब फॉरवर्ड कीजिएगा। आप सभी अपना ध्यान रखें, निरंतर योग का अभ्यास करें। नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्दी मिलूंगी। नमस्ते।